परिचय। मित्रों, मुझे सिक्के इकट्ठे करने का बहुत शौक है। मेरे पास एक पिगी बैंक है जो बहुत से सिक्कों से भरा है। आज हम कुछ मजेदार करने वाले हैं। हम इस पिगी बैंक में जमा एक, दो और पांच रुपए के सिक्कों की कुल संख्या जानेंगे। हमारे पास हैं एक रुपए वाले तीन सिक्के, दो रुपए वाले पांच सिक्के और पांच रुपए वाले दस सिक्के। अरे वाह, ये तो बहुत सारा पैसा है। आओ सीखें। ग्रुप से अलग-अलग चीजों से संबंधित जानकारी इकट्ठी करना। ग्रुप पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देना। सूचना इकट्ठी करना। क्या आपने ये गेम पहले खेला है? जी हां, ये है सांप और सीढ़ी का खेल। हम इस बोर्ड पर सांपों और सीढ़ियों की कुल संख्या को गिनेंगे। मेरे साथ गिनिए। पहले हम सांपों की कुल संख्या को गिनेंगे और लिखेंगे। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह और सात। यहां सात सांप हैं। अब हम सीढ़ियों की कुल संख्या को गिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पांच और छह। यहां छह सीढ़ियां हैं। आपको यहां कितने पासे नजर आ रहे हैं? यहां दो पासे हैं। सूचना इकट्ठी करना। आज हम सभी दोस्त क्रिकेट खेलेंगे। मेरे दोस्तों से मिलिए। राम, शालू, श्याम और शुभम। आइए पहले इनके नामों के साथ एक खेल खेलें। म अक्षर से कितने नाम खत्म हो रहे हैं? तीन नाम म अक्षर पर खत्म हो रहे हैं। राम, श्याम और शुभम। और कितने नामों की शुरुआत एक ही अक्षर से हो रही है, वो अक्षर बताएं। जी हां, ये हैं तीन नाम, श्याम, शालू और शुभम। इनके नाम की शुरुआत श से हो रही है।
आंकड़ों को दर्शाना। उस डायग्राम को देखिए जो आपके कंप्यूटर स्कूल में कंप्यूटरों के क्रम को दिखाता है। इस प्लान को देखिए और फिर सवालों के जवाब दीजिए। कमरा नंबर एक में कितने कंप्यूटर हैं? कमरा नंबर एक में नौ कंप्यूटर हैं। कमरा नंबर दो में कितने कंप्यूटर हैं? कमरा नंबर दो में तीन कंप्यूटर हैं। हमारे स्कूल में कुल कितने कंप्यूटर हैं? हमारे स्कूल में कुल बारह कंप्यूटर हैं। आज की सुबह कितनी सुहावनी है। जरा पेड़ की डाल पर बैठे पक्षियों को तो देखिए। हम इस पेड़ पर मौजूद पक्षियों की संख्या का पता लगाएँगे। उड़ने वाले पक्षियों की संख्या दो है और पेड़ पर पाँच पक्षी बैठे हुए हैं। हमने क्या चर्चा की? हम एक ग्रुप में अलग-अलग चीजों की संख्या गिन सकते हैं। हम एक ग्रुप में कुल चीजों की संख्या लिख सकते हैं।